Welcome guys, आज के इस न्यू ट्यूटोरियल में और यहाँ से एक कॉन्सेप्ट बना रहे हैं जिसमें एक कैट है जो माउस को देख रही है खाने के लिए, ठीक है। आपको अगर सच में photo manipulation सीखना है तो मैं पहले एडवाइस दूंगा कि वीडियो को पूरा देखो और एक एक स्टेप पे ध्यान दो, क्योंकि मैं कॉन्सेप्ट बताता हूँ कैसे ड्रॉ करना है। स्टेप्स तो आप कहीं भी सीख लेंगे, मैं बताता हूँ क्या कॉन्सेप्ट रहता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम यहाँ से बैकग्राउंड इमेज पे इंपोर्ट करेंगे एक सोफ़ा। इसे मैंने पहले से कट कर रखा है, ठीक है, पीएनजी बना रखी है। इस ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। और इसे हम इंपोर्ट करेंगे अपने मेन इमेज में। और मेन इमेज में इंपोर्ट करने के बाद कंट्रोल टी प्रेस करना है आपको। इससे होगा क्या कि ये सिलेक्शन बन जाएगा, सिलेक्शन का ऑप्शन आ जाएगा। और इसे ये देखिए मैं थोड़ा छोटा करूँगा, इसे सेंटर में रहने देंगे हम। और पर्सपेक्टिव से क्लिक करने से होता क्या है, थोड़ा आगे पीछे, ओके ठीक है, इसे थोड़ा सा बड़ा करते हैं, आई I mean mean, इस तरीके से। आप मेरी पुरानी वीडियोस भी देख सकते हो, उसमें मैंने हर एक प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप बताया है। इस इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा हर एक चीज़ से अच्छे से बताने की। अब यहाँ पे मास्क पे क्लिक करना है। पहले तो हम यहाँ पे एक फोल्डर बना लेते हैं, क्योंकि हम ऑर्गेनाइज वे में अपनी पूरे फाइल्स रखेंगे, सोफ़ा, ओके। और इस लेयर को इसी में डाल देते हैं और इस लेयर की को भी चेंज कर देते हैं, सोफ़ा नाम दे देते हैं हम लेयर को। इतना करने के बाद हम करेंगे क्या, सबसे पहले अपने मास्क पे क्लिक करेंगे, ब्रश लेंगे। ब्रश लेने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ से ब्लैक कलर होना चाहिए फोरग्राउंड कलर, ताकि हम यहाँ से रिमूव करेंगे मास्क पे क्लिक करके, ओके। यहाँ से देखिए मैंने ऑपेसिटी कम करके मैं रिमूव करने की कोशिश कर रहा हूँ और I think so full opacity पे सही लगेगा ये। तो फुल ऑपेसिटी पे हम क्लीन करेंगे धीरे धीरे। ये ऐसा लगना चाहिए कि ये ये जो सोफ़ा है हमारे ये पानी के अंदर है और पानी के ऊपर फ्लोट हो रहा है, ओके। इस हिसाब से हम थोड़ा ऊपर नीचे करके इसे कट करेंगे एंड दैट्स थोड़ा साइड से भी, ओके कंफर्म। इतना होने के बाद पहले मैं इसे अच्छे बीच में सेंटर में रख लूँगा अच्छे से, ओके। सेंटर में रखने के बाद हम इसमें अब स्काई लगाएंगे। स्काई को सबसे पहले हमें इंपोर्ट करना होगा। इंपोर्ट करने के बाद इसे मैं सबसे पहले लेयर को ऊपर रखूँगा, ओके, और इसे रीनेम कर दूंगा स्काई, ठीक है। फिर कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और इससे हम इसको रिसाइज करेंगे, यानी फिट करेंगे अपने बैकग्राउंड में। और ये देखिए मैं सिर्फ क्लाउड से उन्हें ऊपर ला रहा हूँ थोड़ा, ठीक है, क्योंकि नीचे के पार्ट से हमें मतलब नहीं। फिर ये नीचे क्लिक करके यहाँ पे हमें मास्क बना लेना है। ये देखिए मास्क बन गया, ओके। अब हम करेंगे क्या, ये ग्रेडियंट टूल है, ठीक है, हम इसे लेंगे और ब्लैक वाइट रहना चाहिए आपका कलर, ठीक है। ये देखिए मैं वाइट ऊपर रहेगा और मैं ऊपर से थोड़ा खींचूंगा, ये देखिए ग्रेडियंट ऑन ऊपर आ जा, यस, कुछ इस तरीके से करेंगे तो यहाँ पे ये बैकग्राउंड में हमारे क्लाउड्स आ गए हैं। दैट्स इतना होने के बाद हमें इसे थोड़ा सा ऊपर करना होगा, ठीक है। मैं ये मूव टूल लेके इसे ऊपर कर रहा हूँ थोड़ा सा, ओके, ये परफेक्ट लग रहा है, ठीक है। इतना करने के बाद अब हम करेंगे क्या कि ये सबसे पहले यहाँ पे हम एक ह्यू एंड सैचुरेशन की लेयर लेंगे और सैचुरेशन कम करेंगे ओशियन का, ठीक है। हम किसी भी कलर को ज़्यादा डोमिनेट नहीं करने देंगे, डोमिनेट मतलब ज़्यादा रहने नहीं देंगे इसमें, हम बहुत लेस सैचुरेशन पे वर्क करेंगे। और यहाँ इसका भी सैचुरेशन कम कर देंगे। सोफ़ा का एक और न्यू लेयर लेंगे हम, सोफ़ा का सैचुरेशन भी कम करेंगे। ये देखिए आई थिंक सो ये यस ओके। चलो अब हम इसी से हम क्या करते हैं, स्काई की जो ऑपेसिटी है वो कम करेंगे। स्काई को ज़्यादा दिखाना नहीं है, थोड़ा कम करेंगे। ओके, और यहाँ भी एक ह्यू एंड सेचुरेशन की लेयर लेनी पड़े और स्काई को हम मैं देखता हूँ थोड़ा सा ब्लूइश की तरफ करूँगा, ठीक है। ये सयान है, थोड़ा सा ब्लूइश की तरफ करूँगा और वाइट करूँगा, थोड़ा सा ब्लूइश बना दूँ इसे। और इसका भी हम सैचुरे ह्यू सैचुरेशन कम कर देंगे, मतलब सैचुरेशन, ठीक है, मैच करने के लिए मैंने तीनों का सैचुरेशन कम कर दिया है, ठीक है, सोफा बैकग्राउंड का मैच करने के लिए। इसके बाद हमें एक इमेज इंपोर्ट करनी है कैट की, इसको भी मैंने पहले से ही कट कर रखा है, ठीक है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे मैं इंपोर्ट करके इसका रीनेम कर दूंगा कैट। इतना करने के बाद मैं इसे कंट्रोल टी प्रेस करके छोटा करना चाहता हूँ और ये जस्ट फिट बैठ जाए हमारे सोफ़ा पे। हम्म, थोड़ा सा नीचे ऊपर, ओके, हाँ ये देख सकते हैं ये थोड़ी ऊपर लग रही है, तो इसे हमें नीचे करना होगा। नीचे करने के बाद परफेक्ट, ये देखिए ये दोनों हमारे सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रहेंगे, यानी यहीं से सब लोग देखेंगे हमारे मेन पिक में, तो इन्हें अच्छे से रखना एक इम्पॉर्टेंट काम है। अब करेंगे क्या, हम सबसे पहले एक फोल्डर बना देंगे, ठीक है, स्काई के लिए। इसमें जो स्काई की जितनी भी लेयर रहेंगी उसे रखेंगे और नीचे वाले में बैकग्राउंड के लिए एक फोल्डर बना देंगे, ठीक है। मैं कह रहा हूँ आपको ऑर्गेनाइज वे में हम काम करेंगे। सबसे अच्छा तरीका रहता है अपने वर्क को, वर्क वर्क फ्लो को थोड़ा एफिशिएंट बनाने का। ओके, अब बैकग्राउंड नेम दे दिया। अब बाहर एक मैंने लेयर ली ऊपर और इसे शेडो नेम दे दिया। शेडो से क्या करेंगे, अब हम शेडो क्रिएट करेंगे किसके लिए, कैट के लिए। ओके, मैंने इसे क्लिप मास्क कर दिया है पहले ही। यहाँ से मैं थोड़ा थोड़ा सा पेंट करूँगा ब्रश लेके ब्लैक से। ओके, ये ऊपर से थोड़ा सा, यस, आपको नीचे नीचे से पेंट करना जहाँ जहाँ से शेडोज आ सकती हैं। पहले मैं क्या करता हूँ, मास्क से इसकी जो थोड़ी सी टेल है इसे रिमूव कर देता हूँ, यानी पूंछ, क्योंकि ये कुछ ज़्यादा ब्लैक है और ये फेक टाइप का लग रहा था, तो मैं इसे थोड़ा छोटा कर दूंगा तो कोई दिखाई भी नहीं देगा, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता इससे। फिर हम वापस शेडो की लेयर पे जाएंगे और उस पर जाने के बाद मैं यहाँ से पेंट करूँगा इसे आराम से। ओके, अब देखिए हम इसे मल्टीप्लाई मोड में रख लेंगे और ऑपेसिटी बहुत कम कर देंगे, लगभग माइन्यूट सा चेंज आएगा, ये देखिए। लेकिन बहुत ही इफेक्टिव वे है ये शेडोज़ बनाने का। ओके, फिर एक और नीचे लेयर लेंगे शेडोज़ बनाने के लिए और इस, इसको भी शेडो नेम दे देंगे। ये कॉन्टैक्ट शेडो होगा, यानी जो टच नीचे डाउन वाला शेडो होता है ना, जो सोफे से टच रहेगा वो बनाएंगे। मैंने इसकी नेमिंग कर दी है, ठीक है। शेडो क्या टच, हम्म, टच ठीक लग रहा है। इतना करने के बाद मैंने ब्रश को थोड़ा सा टिल्ट किया और यहाँ से अब मैं नीचे पेंट कर रहा हूँ। ये पेंट करने के बाद ये देखिए, ओके, इसे भी मल्टीप्लाई मोड में रखेंगे। जितनी भी शेडो लेयर होती है मैं उसे मल्टीप्लाई मोड में रखता हूँ और इसकी ऑपेसिटी कम कर देंगे। ये देखिए, ये परफेक्टली बन चुका है हमारा शेडो और काफ़ी अच्छे तरीके से लग रहा है, ठीक है। हम्म, थोड़ा सा बस मैं इसे आगे की तरफ, ये ज़्यादा हो गया है तो मैं इसे रिमूव करना चाहूँगा थोड़ा सा, ठीक है, इतना। ओके, ये सही है।
अब हम एक फोल्डर बना लेंगे कैट के लिए भी। ओके, मैंने यहाँ पे कैट नेम दे दिया है एक फोल्डर बना के, और फिर हम सोफ़ा वाले ले फोल्डर में जाएंगे और एक यहाँ पे एक न्यू लेयर बनाएंगे, ठीक है, शेडो। अब इससे हम सोफे का शेडो क्रिएट करेंगे। इसे भी सेम उसी तरीके से करेंगे। पहले मैं इसे फोल्डर में रख लूँ। फोल्डर में रखने के बाद यहाँ से मैं ब्रश लूँगा और ब्रश ब्लैक कलर आपका फोरग्राउंड होना चाहिए और ऑपेसिटी कम कर दूंगा, ठीक है। ऑपेसिटी कम करने के बाद मैं ये देखिए हल्के हल्के से यहाँ फेर रहा हूँ। अब ये देखिए ब्लैक कलर का इफेक्ट आ रहा है और इस लेयर को भी मल्टीप्लाई मोड में रख देंगे। ये आराम आराम से ये देखिए हल्का हल्का सा मैं फेर रहा हूँ, जिससे ये जो शेडोज़ है ना, शेडो बनेगी, थोड़ा सा कलर आएगा, मतलब थोड़ा सा शेडोज़ बनेगा। ओके, आपको स्लोली स्लोली करना है, एकदम से पूरा नहीं बनाना। ये देखिए कितना अच्छा शेडो क्रिएट हो रहा है। बिल्कुल स्लोली स्लोली करना है, ऐसे नहीं कि आप जल्दबाजी में कुछ भी बनाते जा रहे हैं। ओके, इतना कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे शेडो बन गया। इसी लेयर को मैं कॉपी कर लूँगा, शेडो लेयर को, और फिर यहाँ से मैं इसे वर्टिकल फ्लिप कर लूँगा कंट्रोल टी दबा के। अब मैं रिफ-, थोड़ा सा रिफ्लेक्शन बना रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही सा रिफ्लेक्शन बनाएंगे। इसे मैं नॉर्मल, नॉर्मल मोड में ही रहने दूंगा। मैं मोड क्यों चेंज कर रहा हूँ समझ नहीं आ रहा। ऑपेसिटी हम कम कर देंगे ऑब्वियसली, रिफ्लेक्शन है वो थोड़ा कम आना चाहिए, ट्वेंटी के अराउंड सही रहेगा। और मैंने ब्रश लेके इसकी मास्क पे से ये देखिए फुल ब्रश लेके नीचे से मैं रिमूव, याद रखें ब्लैक कलर होना चाहिए, ब्लैक कलर हाइड करता है लेयर को और वाइट कलर से विजिबल होती है। तो ये देखिए मैं आराम से यहाँ पे मैंने इतना, ये काफ़ी लग रहा है। अब दूर से एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। सबसे सही चीज़ होती है कि आप थोड़ा चेक करें, हिट एंड ट्रायल भी होता है इसमें बहुत ज़्यादा, आपकी जब भी photo manipulation का वर्क होता है तो I think ये काफ़ी सही लग रहा है, ट्वेंटी ऑपोसिटी, ठीक है। अब यहाँ से मैंने एक स्प्लैश इंपोर्ट किया है, ठीक है, ये देखिए, यस स्प्लैश तो इंपोर्ट कर लिया है ये, लेकिन थोड़ा ऊपर रखेंगे। ये स्प्लैश इसलिए है ताकि इसमें से मछली जब निकलती है ना, फिश जब बाहर आएगी तो ऑब्वियसली पानी के कुछ, कुछ छींटे ऊपर उड़ेंगे, ठीक है। इसको रीनेम कर देते हैं वाटर स्प्लैश के नाम से। रीनेम करने के बाद अब सबसे पहला जो हम काम करेंगे, ये देखिए इसका कलर भी अलग है, इसकी ब्राइटनेस भी अलग है, ये काफ़ी अलग है, ये फेक सा लग रहा है, इसे रियलिस्टिक कैसे बनाया जाए। तो पहले मैं इसकी पोजीशन सेट करूँगा। I think ये पोजीशन, हम्म, ये सही है। फिर मास्क बनाने के बाद यहाँ से हम ब्रश लेंगे, ठीक है। मैंने यहाँ कौन सा ब्रश लिया है, मैं यहाँ पे ब्लैक ब्रश लूँगा और इसे नीचे से पूरा हाइड करूँगा। नीचे की ये जो दिख रहा है रिफ्लेक्शन टाइप से, ये हमें हाइड करना है। तो ये देखिए मैं धीरे धीरे से पेंट कर रहा हूँ नीचे से कि ये हाइड हो रहा है। ओके, धीरे धीरे से पेंट करना है हाइड करने के लिए, और क्योंकि रिफ्लेक्शन जो है वो हमें रिफ्लेक्शन नहीं दिखाना है, हमारी जो वाटर है ये, ठीक है, अट्रैक्शन नहीं। अब यहाँ से ह्यू एंड सैचुरेशन की एक लेयर लेंगे और मुझे लग रहा है इसका सैचुरेशन बहुत ज़्यादा था तो इसे बहुत कम सैचुरेशन में कर देंगे, अट्रैक्शन बहुत कम होगा इस पर, ठीक है। सैचुरेशन पूरी तरीके से कम कर दिया जैसे अदर लेयर्स के साथ किया। ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाएंगे और ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ जो वाइट स्लाइडर है इसे थोड़ा साइड कर देंगे। इससे क्या होगा, जो वाइट वाइट कलर की वाइट कलर है हमारे इस लेयर में ये निकल जाएंगी। ओके, अब मैं इसे रिपोजिशन करूँगा कुछ इस तरीके से। हम्म, यस I think so ये सही है। आप कमेंट करके बता सकते हैं आपको कोई भी डाउट हो, ठीक है। फिर मैंने यहाँ से रीपोजिशन कर दिया इसे। फिर कर्व्स की एक लेयर लेंगे, ठीक है, और यहाँ से मैं इस कर्व्स को डाउन कर दूंगा नीचे। डाउन करने से मेरा मतलब है ये कुछ ज़्यादा ही, आई I mean mean, कुछ इस तरीके से। अगर आपको कर्व्स नहीं आते आप ट्यूटोरियल देख सकते हैं ऑनलाइन, मैं सजेस्ट करूँगा, ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है अगर मैं हर एक चीज़ एक्सप्लेन करूँ तो। पर मैं यहाँ बताऊँ, मैं यहाँ से थोड़ा डार्कनेस दे रहा हूँ, ब्राइटनेस कम कर रहा हूँ इस कर्व के थ्रू, ओके। मैं आपको सिंपली बताना चाह रहा हूँ। और ये ब्राइटनेस कम करने के बाद ये मैं हम्म, थोड़ा सा इसे बड़ा करके साइड में रख दूँ। अगर बैकग्राउंड में आवाज़ आ रही हो तो आप इसे इग्नोर कीजिए, आज दशहरा है इस वजह से हो रहा है। और यहाँ से मैं ब्रश लूँगा और ब्रश लेने के बाद ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा इसे पहले रिमूव करूँगा, ठीक है। ये जो स्प्लैश है इसी को हम सबसे पहले रिमूव करेंगे। थोड़ा सा मैं रिमूव कर रहा हूँ नीचे नीचे से देख के। अब इन तीनों लेयर लेको लेके हम एक फोल्डर बना देंगे, इसको हम स्प्लैश नेम देंगे, ओके। इन फोल्डर बनाने के बाद अब हमारा नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि पहले मैं इसे अच्छे से पोजीशन कर लूँ, ठीक है, ये सही जगह पे रख दूँ। इसके बाद हम अपने फ़िश को इंपोर्ट करेंगे। भाई मछली आ गई है अपनी, इसे करते हैं हॉरिजॉन्टली पहले मूव और फिर I think यहाँ ये सही लग रही है, नहीं अभी भी ये बड़ी है, कंट्रोल टी दबा के हम इसे छोटा करेंगे, ठीक है। और अप्रोप्रिएट ये हो गया छोटा, ठीक है, इसे थोड़ा ऊपर रखते हैं। और वॉप वार्प ये इसका आप यूज़ कर सकते हैं, ये देखिए किसी ऊपर नीचे करने के लिए, अपने ऑब्जेक्ट को घुमाने के लिए, ठीक है। मैं इसे मैं इसे जंपिंग का लुक दे रहा हूँ, लाइक ये अब आ, बीच में आ गई है जंप में और अब नीचे जाने वाली है, ठीक है। और हमारी कैट देख रही है इसे खाने के लिए। तो यहाँ पे इसके बाद एक नई लेयर लेंगे हम ह्यू एंड सेचुरेशन की। ये करेगा क्या कि मैं इसे सेचुरेशन कम कर दूंगा, ठीक है, मैच करने के लिए बैकग्राउंड और अपना एनवायरनमेंट मैच करने के लिए मैंने सेचुरेशन कम कर दिया है। अब हम करेंगे क्या कि सेचुरेशन I think so कुछ ज़्यादा ही कम कर दिया था मैंने, तो मेंटेन करूँगा अभी, ओके, ठीक है। इतना सेचुरेशन कम करना है कि यार मैच करे, ठीक है, ये बैकग्राउंड से मैच करे। अब इसे हम फोल्डर बना के फिश का नाम दे देते हैं, ठीक है, जैसे हमने अदर लेयर्स के साथ किया। अब इसे थोड़ा ऊपर करना चाहिए मेरे को लगता है उसकी, क्योंकि जो बिल्ली देख रही है वो थोड़ी ऊपर की तरफ देख रही है, तो मुझे भी इसकी डायरेक्शन उसके आँख के यहाँ करनी है, ठीक है। अब यहाँ से एक नई लेयर लेना है हमें, ब्लैक एंड वाइट लेयर, ये इसलिए लेंगे हम, और एक कर्व्स। अब कर्व में ये कॉन्ट्रास्ट बना रहा हूँ, ये थोड़े नीचे ये थोड़ा ऊपर कर रहा हूँ, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे हम अब लाइटिंग देंगे अपनी इमेजेस में, हर एक के लिए डॉज एंड बर्न करेंगे, ठीक है। तो ये हेल्पिंग लेयर है, ये आपकी हेल्प करेगी अगर आपको इसकी, ये पहले मैं फोल्डर बना दूँ इसे, जब भी आपको लाइट देखनी हो कहाँ अंधेरा है कहाँ डार्कनेस है मैच करने के लिए, तो इसका यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसलिए ये बताया, हेल्प लेयर आप क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ से मैं कर्व लेयर ले रहा हूँ स्काई के लिए, और यहाँ से मैं करूँगा क्या कि स्काई को लाइट दूंगा, ठीक है। डॉज एंड बर्न का कॉन्सेप्ट भी समझ लीजिए। पहले मैं यहाँ से कर्व्स को ऊपर कर लूँ, ब्राइटनेस बढ़ा दूँ, फिर ग्रेडियंट टूल लेके मैं क्या करूँगा कि यहाँ से देखिए इसे खींचूंगा थोड़ा सा, ये देखिए ब्राइटनेस आ गई। यस, इस तरीके से हम हर एक लेयर के साथ यही करने वाले हैं। यहाँ देखिए मैं थोड़ा मेंटेन कर दूँ इसे, I think so ये नीचे साइड जाना चाहिए, ऊपर साइड ओके, हम्म, अब ठीक लग रहा है। ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर, ओके कितना शानदार लग रहा है। इसको मैं नेम दे देता हूँ लाइट, ओके इस कर्व को मैंने लाइट नेम दे दिया। अब हमारा स्काई का काम तो कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं फिश में। फिश में ही चलना चाहिए I think so, नहीं पहले हमें चलना चाहिए सोफ़ा में, ठीक है। सोफ़ा में अब हम डॉज एंड बर्न करेंगे, यानी लाइट और शेडोज़ पे वर्क करेंगे, हाईलाइट्स और शेडो। पहले मैं कर्व्स लेयर लूँगा और यहाँ पे क्लिप मास्क कर दूंगा, यहाँ क्लिक करके, इससे इसी लेयर पे फ़र्क पड़ेगा। और इसे नीचे कर दिया मैंने और लुमिनोसिटी में सेट कर दिया। लुमिनोसिटी में होता क्या है कि सिर्फ आपकी लाइट पे फ़र्क पड़ता है, कलर पे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। जब भी हम ऊपर नीचे करते हैं तो मैंने दो लेयर ली हैं, ठीक है। दो लेयर लेनी है हमें कर्व्स की, एक को मैंने डॉज नाम दिया, एक को बर्न। यार बर्न मतलब होता है शेडो देना, तो मैं इसे नीचे कर दूँ, मेरे से गलती से ऊपर हो गई थी, ठीक है। और डॉज वाले को ऊपर कर दूँ, ठीक है। अब डॉज का मतलब है हम हाईलाइट देंगे। कंट्रोल आई से पहले मैं दोनों लेयर को इन्वर्ट कर लूँगा, ठीक है। इन्वर्ट करने के बाद इन्वर्ट करने के बाद यहाँ पे मैं करूँगा क्या कि अब ये देखिए सबसे पहले डॉज करूँगा, यानी सोफ़ा को अ, सबसे पहले I mean burn करना पड़ेगा, यानी शेडो क्रिएट करनी पड़ेगी सोफे पे। यहाँ पे यहाँ पे जहाँ कैट है आजू बाजू, यहाँ पे मैं अंधेरा करूँगा क्योंकि यहाँ पे लाइट नहीं आ रही है, लाइट पूरी लेफ्ट साइड से आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पहले हम थोड़ा थोड़ा सा क्या शेडो क्रिएट करेंगे और लुमिनोसिटी मोड में ये दोनों रखेंगे, ठीक है। और I think so ये काफ़ी ठीक लग रहा है, ओके परफेक्ट। फिर ब्रश लेना है आपको दोबारा, और दोबारा ब्रश लेने के बाद यहाँ से जिस साइड लाइट आ रही है, ठीक है, लाइट और शेडो इंपॉर्टेंट होती है, ये चीज़ आप याद रखें। मैं यहाँ से कर्व्स को थोड़ा थोड़ा ऊपर नीचे कर रहा हूँ, देख रहा हूँ कि कितनी डार्कनेस सही रहेगी रहेगी कितनी ब्राइटनेस, थोड़ा बीच बीच में, ठीक है। और ये देखिए आप देख सकते हैं मैंने कितना पेंट किया और कितना नहीं किया है, ठीक है। इतना करने के बाद अब ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा सोफ़ा है, यहाँ पे भी पेंट कर देना चाहिए क्योंकि हमें मैच कराना है, ठीक है, किसको, लाइट को, लाइट की डायरेक्शन को और शेडोज़ को, ठीक है। तो इस साइड मैं शेडोज़ पहले ड्रॉ करूँगा। अभी मैं शेडोज़ ड्रॉ कर रहा हूँ कर्व टू लेके, और अभी फिर हम हाईलाइट ड्रॉ करेंगे ऊपर की साइड क्योंकि लाइट हमारी लेफ्ट से आ रही है, ठीक है। आपको कॉन्सेप्ट समझना ये सबसे इंपॉर्टेंट है photo manipulation में, लाइट की डायरेक्शन, ये एक ब्लेंडिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। अब मैं शेडोज यहाँ हाईलाइट ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, डॉज लेयर पे जाके। और आपको ऑपेसिटी हमेशा कम ही रखनी है, हमेशा ज़्यादा क्या अगर एक बिगिनर है तो ऑपेसिटी हमेशा कम रखें, ये आपकी काफ़ी हेल्प करता है, ठीक है, आराम से। अब I think so ये देखिए सोफ़ा का काम कंप्लीट हो चुका है। सोफ़ा के बाद अब हम कैट में जाएंगे और यहाँ से हम सेम दो लेयर लेंगे कर्व्स की, ठीक है। पहली मैंने बर्न की ले ली और दूसरी मैं सेम डॉज की लूँगा, और इन लोगों को लूमिनस मतलब इन लेयर्स को लूमिनोसिटी मोड में रखेंगे दोनों को, क्यों लूमिनोसिटी से, से क्या होती है, कलर चेंज नहीं होता, सिर्फ लाइट चेंज होती है, ठीक है।
हमें कलर चेंज नहीं करना। जब भी हम सैचुरेशन ऊपर नीचे करते हैं, मतलब कर्व ऊपर नीचे करते हैं, तो कलर भी चेंज होता है थोड़ा बहुत, तो मुझे वो नहीं चाहिए। अब इन दोनों लेयर्स को हम सबसे पहले इन्वर्ट कर लेंगे हमेशा की तरह ल्यूमिनोसिटी में डालने के बाद, ठीक है। कंट्रोल आई से दबा के आप इन्वर्ट कर सकते हैं इन दोनों लेयर्स को, दैट्स ऑल। अब क्या करेंगे, मैं ब्रश लूँगा और जो राइट वाला पार्ट है इसे मुझे लगता है पहले कैट को थोड़ा यहाँ से रिमूव कर देना चाहिए। ये वाइट वाइट वाला पार्ट है ना, ये थोड़ा डिस्टर्बिंग सा लग रहा था, इसलिए मैंने इसे हटा दिया, ठीक है। अब, अब करते हैं डॉज एंड बर्न, और इसके ये करने के बाद डॉज एंड बर्न अब ठीक रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप करोगे क्या कि ऑपेसिटी कम कर देनी है फिर से आपको ब्रश को, और सेम जैसे आपने सोफ़ा के साथ किया था वैसे ही आपको यहाँ पे कैट पे ड्रॉ करनी है। मैं आपको ड्रॉ करके बता रहा हूँ, जैसे ये यहाँ राइट साइड है, यहाँ मैं बर्न कर रहा हूँ, बर्न मतलब शेडोज़ दे रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा और कर नीचे कर लूँ और शेडोज़ ड्रॉ कर रहा हूँ थोड़ा सा, क्योंकि राइट साइड से हमारी लाइट आ रही है और लेफ्ट साइड से क्या है, I am sorry I mean left side से लाइट आ रही है और राइट साइड से थोड़ी शेडोज टाइप से बनेंगी, ठीक है। तो ये देखिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे हाईलाइट ड्रॉ कर दूँ ऊपर आराम आराम से। ये काफ़ी इजी है, आपको बस देखना है लाइट किस साइड से आ रही है और उस साइड से आपको फिर ड्रॉ करना है लाइट, ठीक है। ब्रश की ऑपेसिटी हमेशा कम रखें और बस इतना ही चाहिए। अगर आप एक बिगिनर है तो आराम आराम से ड्रॉ करें, ठीक है। धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ आप सीख जाएंगे, ये कोई बड़ी बात नहीं है। फिर मैं यहाँ पे थोड़ा चेक कर लेता हूँ, मैं हमेशा कर्व्स को थोड़ा ऊपर नीचे करता रहता हूँ, देखता हूँ कि कितनी ब्राइटनेस अच्छी लग रही है, कितनी कम या कितनी ज़्यादा, ठीक है, कौन सा फिट बैठ रहा है। अब यहाँ अब स्प्लैश देखिए थोड़ा शार्प लग रही है, इसलिए हम इसे थोड़ा सा गॉसियन ब्लर फिल्टर अप्लाई करेंगे। इससे होगा क्या कि इसकी शार्पनेस थोड़ी सी कम हो जाएगी, कुछ ज़्यादा शार्प लग रही थी, मैं ज़्यादा नहीं, मैं थोड़ा सा ही अप्लाई करूँगा, ठीक है, ताकि स्प्लैश थोड़ा सा ब्लर हो जाए, ठीक है। इतना होने के बाद ये सब परफेक्ट लग रही है। अब हमें चलना है यहाँ पे फिश के, फिश पे चल के हम सेम दो लेयर फिर लेंगे, एक क्या हाईलाइट के लिए, एक शेडो के लिए। तो मैं हाईलाइट को हमेशा डॉज बोलता हूँ और शेडो की एक शेडो के लिए वन बोलता हूँ, ठीक है। और दोनों को लुमिनोसिटी मोड में रखेंगे। मैं फिर से बता दूँ, सेम स्टेप्स हैं हर एक लेयर के लिए, ठीक है, हाईलाइट और शेडो देने के लिए। अब चलो दोनों जो लेयर्स हैं उन्हें कंट्रोल आई से आप इन्वर्ट कर सकते हैं और फिर ब्रश लेके ऑपेसिटी कम कर देनी है आपको ब्रश की, ठीक है। हमेशा कम ऑपेसिटी के साथ आप कर सकते हैं, जैसे जैसे आप बिगनर हैं तो कम ऑपेसिटी लेके ड्रॉ करिए और जब आगे सीख जाएंगे तो कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नीचे से मैं देखिए नीचे तो शेडोज़ दे रहा हूँ और ऊपर मैं हाईलाइट दे रहा हूँ क्योंकि लाइट ऊपर से आ रही है, ठीक है। मैं लाइट की डायरेक्शन का खास ध्यान रख रहा हूँ कि कहाँ से लाइट आ सकती है कहाँ से नहीं आ रही है, ठीक है। आई थिंक सो थोड़ा सा इसे कर्व में चेंजेस लाना पड़ेगा।
हम्म, थोड़ा सा ज़्यादा इसे आप बीच बीच में मेंटेन भी कर सकते हैं कि ज़्यादा लग रहा है कम लग रहा है, ठीक है। ये देखिए मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा सा देख रहा हूँ। आफ्टर ऑल ये सब ट्राई करने पे ही आता है। अब हमें करना क्या है कि मैं यहाँ से अब कलर लुकअप की टेबल्स ले रहा हूँ जो हमारे ओवरऑल इमेज में फ़िल्टर डालेगी। हमारा ब्लेंडिंग कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे थ्री स्टेप पहले सबसे सबसे पहले थ्री स्टेप लेना है जो कि काफ़ी अच्छा फिल्टर लगता है मुझे, थोड़ा पॉप कर देता है कलर। इसके बाद मैं एक लेयर लूँगा और लेयर लेने के बाद मैं यहाँ से कलर लूँगा, ठीक है। कलर का कौन सा लूँगा, कैट का कलर लूँगा और इससे ही मैं सोफ़ा के कलर को मैच करके देखूँगा। मुझे दोनों कलर को मैच करने हैं, ठीक है। सोफ़ा और कैट का कलर मैं मैच करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने ले लिया और इसे कलर ब्लेंड मोड में रख दिया है। थोड़ा सा ऑपेसिटी कम करने करना पड़ेगा इसको, ठीक है। आई मीन कम कर दें कि ज़्यादा वो देखे भी ना कलर, बस थोड़ा सा ब्लेंड हुआ है और ये काफ़ी अच्छे तरीके से ब्लेंड हुआ है अगर आप देखें तो। ऑपेसिटी ये देख सकते हैं, इस मैंने एक लेयर ली, इसे कलर मोड में सेट किया और पेंट कर दिया, ठीक है। आप इसे दोबारा भी देख सकते हैं। इतना होने के बाद अब मैं कलर लुकअप को ऊपर रखूँगा, एक और कलर लुकअप टेबल से एक और लूँगा, इसे कैंडल लाइट बोल सकते हैं। ये देखिए थोड़ा वार्म लुक देता है, वार्म और ओल्ड इफेक्ट। इसे मैं बीस परसेंट पे छोड़ दूँगा और एक और लेयर लूँगा और इसे मैं विंटर वाला लूँगा, ठीक है। और इसे भी थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा दूँ। ये तीन ले, लेयर लिए हैं ना हमने, ये हेल्प क्या करेगी कि ये हमारी इमेज को ऊपर से फिल्टर डाले ना तो और अच्छे से ब्लेंड दिखाती हैं। अभी तीनों चारों लेयर को मैं एक ग्रुप में फाइनल लेयर के नाम से सेव कर दूँगा, दैट्स ऑल। तो ये भाई हमारी फाइनल इमेज तैयार हो चुकी है, ठीक है। अब मैं कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट ई दबा के इन्हें एक लेयर में कन्वर्ट कर लूँगा और यहाँ पे फाइनल इमेज तैयार हो चुकी है, मैं इसे सेव कर देता हूँ। अब अब हमारी फाइनल इमेज बन चुकी है, तो मैं हमेशा फाइनल इमेज बनाने के बाद कैमरा रॉ फिल्टर का यूज़ करता हूँ थोड़ा उसमें चेंजेस करने के लिए। जैसे मैंने स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लिया है, तो आपको ये जो मैं स्टेप्स अभी मैं वीडियो फास्ट कर दे रहा हूँ क्योंकि ये आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये छोटे-छोटे से बेसिक चेंज होते हैं जो मैं हमेशा अपने फिनिशअप देने के लिए करता हूँ, ठीक है। आप कैमरा रॉ फिल्टर की वीडियो देख सकते हैं, मैंने अभी पहले डाली है, तुरंत मेरे चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है, the power of basic adjustment के नाम से, वहाँ से आप देख सकते हैं मैं कैसे कैसे चेंज करता हूँ। तो बस मैंने यहाँ पे बेसिक चेंज किए, मैंने वीडियो को स्पीड कर दिया है, आप स्लो करके देख सकते हैं अगर आपको मन हो तो। फिर यहाँ से मैं कर्व फिर से लूँगा और फिर मैं ये एक लास्ट लेयर लिया हमने कर्व्स की, इससे मैं थोड़ा ब्राइटनेस दूंगा स्काई को, ठीक है, ओवरऑल और अच्छे से ब्लेंड करने के लिए। मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा बस इसे डार्क कर देता हूँ एक्चुअली, ठीक है, यस। अब हम राइट साइड में ये ग्रेडियंट टूल लेके, ये देखिए मैंने ग्रेडियंट टूल लेके ये देखिए राइट साइड पे ब्राइटनेस आ रही है, लेफ्ट साइड पे डार्कनेस है, ये देखिए ये परफेक्टली ब्लेंड हो चुकी है और हम लुमिनोसिटी में से सेट कर देंगे, दैट्स ऑल। तो ये हमारी फाइनल art तैयार हो चुकी है। तो थैंक यू गाइस आज के इस वीडियो को देखने के लिए, फिर मिलेंगे, जब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Tata bye bye.